So hello everyone, welcome to my channel. तो कैसे हो सब लोग? तो I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, घर बैठे मस्त में आप लोग अपने प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते होंगे फिजिकल एजुकेशन का एग्जाम बहुत करीब आ चुका है और कुछ ही दिनों बचे आप लोग के फिजिकल एजुकेशन के लिए। और जो मैथ्स वाले हैं यार, उन लोग के लिए कहीं ना कहीं दिक्कत है because बीच में मैथ्स का पेपर है। तो टेंशन नहीं लेना, सभी चीजों को मैं यहाँ पे कवरअप करते हुए चलने वाला हूँ। डिटेल में मैं बताने वाला हूँ किस तरीके से रोड मैप रखना है हम लोग को, जिसके थ्रू फिजिकल एजुकेशन में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ला सके। देखो तुम लोगों ने साल भर नहीं पढ़ेगा, मुझे पता है ढंग से। तो मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट चाहता हूँ कि ये मुश्किल से पांच दिन है, इसमें ईमानदारी से पढ़ लो। हंड्रेड में से हंड्रेड लाने की जिम्मेदारी मेरी है आप लोग को दिलवाने के लिए। तो बस आप लोग से रिक्वेस्ट है कि जो मैं आप लोग को एक एक चीजें बताने वाला हूँ, इनको एक एक करके फॉलो अप करना, ये मेरी गारंटी है, भैया की गारंटी है। तुम तुम्हारे सीनियर से पूछना, इस बंदे से पढ़ के यार सौ में से सौ आए हैं मैक्सिमम लोगों के, मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम लोगों के। क्लियर है भाई? तो मैं चाहता हूं कि तुम सबके हंड्रेड में से हंड्रेड आए और बस तुम लोग को अच्छी मेहनत करनी है, डेफिनेटली तुम्हारे हंड्रेड में से हंड्रेड आराम से आ जाएंगे। बस आप लोग को सही तरीके से रोड मैप को फॉलो अप करते हुए चलना है। और देखो स्कूल के टीचर्स और बाकी लोगों से सुन सुन के तुम लोग अपनी जगह साइड बाय साइड हो गए होंगे। मैं जानता हूं किस तरीके से हंड्रेड में से हंड्रेड दिलाना है। ये यूट्यूब चैनल जो है ना स्पेशली फिजिकल एजुकेशन के लिए बहुत ज्यादा फेमस है, क्योंकि यहाँ से काफी सारे लोग सक्सेस पाए हैं और हंड्रेड में से हंड्रेड लिए हैं। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है बस फॉलो करें बात को, और मेरी गारंटी, ये मेरी जिम्मेदारी आपको सौ में से सौ दिलाना। चार से पांच बार बोल दूंगा, सौ में से सौ दिलाना मतलब दिला के रहूंगा, इसके लिए भरोसा रखो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि आखिर कैसे हमको प्रिपरेशन को रखना है, किस तरीके से हमारा रोड मैप होना चाहिए। आप सभी लोग जानते हो तेरह तारीख को आप लोग का पेपर है और अभी आप लोग के पास देखो आज हो गया आठ तारीख, नौ तारीख, दस तारीख, तीन दिन आप लोग के पास है। और फिर इलेवन और ट्वेल्थ के लिए हम लोग लास्ट के जो टू डेज रहेंगे उसके लिए अलग से स्ट्रेटेजी रखेंगे और एक अलग तरीके से टारगेट करेंगे। बट जो अभी आपके Upcoming डेज है, जो आज का हो गया, कल का हो गया और परसों का हो गया, इसमें क्या होने वाला है और कैसे आप लोग को चीजों को करते हुए चलना है और घर पे आपको कैसे पढ़ना है, तो उन सब के बारे में मैं बताने वाला हूं। तो सभी लोग ध्यान दें, इंक्लूडिंग मैथ्स वालों की भी मैं बात कर रहा हूं, और बाकी बायो, कॉमर्स और हमारे ह्यूमैनिटी वाले को तो पढ़ना ही है मेरे साथ वैसे भी। तो सबसे पहली चीज, सीधी सिंपल बात, देखो यूट्यूब पे मैंने डिटेल वन शॉट मैंने डाल चुका हूं शर्मा गई सीरीज का। अगर तुमको वो सीरीज की Playlist नहीं मिल पा रही है तो एक कंपाइल वीडियो भेज दे रहा हूं जो पांच घंटे का है। कंपाइल वीडियो डिटेल में मैंने कवर अप करा हूं पूरा टॉपिक। तो आप लोग से ईमानदारी से एक रिक्वेस्ट है कि वो पूरे के पूरे वीडियो को देख लेना, पांच घंटे का है, एक एक करके दो दो करके जितने चैप्टर्स आप लोग देख सकते हो देखने की कोशिश कर लो। अब आप बोलोगे भैया उससे बाहर कुछ आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है यार। भैया हमारी बुक में तो कुछ लिखा हुआ है ऐसा, अरे यार हमारे स्कूल के टीचर ने तो पढ़ा है, अरे अरे भाई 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 भाई, जो CBSE के सिलेबस ने दिया है सेम सारे पॉइंट मैंने उस पूरे के पूरे वीडियो के अंदर कवर अप किया। तो टेंशन नहीं लेना, न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग है। काफी सारे लोग को तो ये भी नहीं पता होगा कि प्लानिंग इन स्पोर्ट्स पहला चैप्टर नहीं है, मैनेजमेंट ऑफ स्पोर्टिंग इवेंट है। जब मैंने पहला चैप्टर डाला था तो इतने हेट आने लग गए थे, क्यों? क्योंकि उनके स्कूल में मैनेजमेंट ऑफ प्लानिंग नहीं, प्लानिंग इन स्पोर्ट्स पढ़ा रहे थे। लेकिन आपको स्टिफ रहना है CBSE के लेटेस्ट सिलेबस में जो आपको साइड में दिख रहा होगा, इसी के अकॉर्डिंग आप लोग के चैप्टर्स है। सेकंड चैप्टर आपका स्पोर्ट्स एंड न्यूट्रिशन नहीं, पांचवें नंबर का है। तो मैंने जो Playlist आप लोग को दिया हूं या जो आपको कंपाइल वीडियो रिकमेंड कर रहा हूं मेरा डिटेल वाला, उसमें सारी चीजें सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो तुम्हारा सिलेबस के अकॉर्डिंग सब चीज हो जाएगी, मेरे पे भरोसा रखने की कोशिश करो। इसके बाद क्या करना है तुम लोग को, एक बार बुक से रिवाइज कर लेना। तुम्हारे पास अभी सफिशिएंट टाइम है, कम टाइम के अंदर आराम से आपका बुक का रिवीजन हो जाएगा। बुक का रिवीजन इसलिए जरूरी है क्योंकि कई बार क्या होता है ना, कुछ इंपॉर्टेंट वोकैब्स हो गए, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए, वो बुक्स में हमें ना कहीं ना कहीं एड ऑन हो जाती है, रिवाइज हो जाता है, तो वो आप लोग के लिए बेनिफिशियल है। अरे कोई घाटा तो नहीं है ना बुक से पढ़ने में। तो जो कंपनी की बुक आपके पास है आप उससे पढ़ सकते हो। अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग मेरी जो खुद की पर्सनल बुक आई थी उसको बिल्कुल मत परचेज करना फिजिकल फॉर्मेट में, ठीक है ना, आने में टाइम लगेगा। इससे अच्छा है तुम लोग Ebook फॉर्मेट में ले सकते हो। और आप लोग के लिए मैंने वैसे भी ऑफर लेकर आया हूँ, ह्यूज डिस्काउंट आप लोग के लिए दे रहा हूँ। वन ट्वेंटी रुपीज के अंदर आप लोग को Ebook मिलने वाली है मेरी गूगल बुक्स के अंदर। तो प्ले स्टोर में जाकर आप सर्च कर सकते हो, वहां से परचेज कर सकते हो। सिंपल सी मेथड है और आप लोग अपनी गूगल बुक नाम की ऐप के अंदर पूरी बुक को रिवाइज कर सकते हो। बुक के अंदर जितना भी लिखा है वो सफिशियंट है सौ में से सौ स्कोर कराने के लिए। अगर तुमको यार दो हजार नंबर स्कोर करना है तो फिर दूसरी बुक पढ़ लो। भैया दूसरी बुक तो बहुत सारा लिखा हुआ है उसके अंदर कंटेंट, मैंने कुछ भी चीज बेफिजूल के नहीं डाला हूं उसके अंदर, जो काम की है, जो काम में आप लोग के मतलब एग्जाम में एटलीस्ट काम आ सकती है, वो सभी चीजें उसके अंदर है। क्लियर भाई लोग? इसके अलावा हमें क्या करना है, इसके अलावा आप लोग के लिए मैं आज से ही रिवीजन सीरीज लेकर आ रहा हूं, जो पंद्रह मिनट के अंदर एक चैप्टर आप लोग का मैं कवरअप करवा के देने वाला हूं। मतलब क्या आठ तारीख, नौ तारीख और दस तारीख, तीनों दिन के अंदर आप लोग के मैं लगभग दस चैप्टर कंप्लीट करवाने वाला हूं। आज के दिन मेरे ख्याल से हमारे चार या दो वीडियोज, सॉरी चार या तीन वीडियोज आने वाले आठ तारीख को, अगले दिन तीन वीडियोज आएंगे और उसके नेक्स्ट डे मतलब कि दस तारीख को तीन वीडियोस या फिर चार वीडियोस, जैसा भी आप लोग का थोड़ा शफल हो सके, वैसे एवरेज साढ़े तीन वीडियोस आने वाले मान लो। तो इस चैनल पर अपलोड होने वाले हैं पुकारे आजा सीरीज, आप लोग देख सकते हो, आप लोग का तगड़ा रिवीजन हो जाएगा। मैथ्स वाले बोलेंगे भैया हम लोग कैसे करेंगे यार ये तीन दिन में प्रैक्टिस, अरे पंद्रह मिनट का एक वीडियो तो देख सकते हो ना मेरा, इतना तो कर सकते हो, तो क्यों टेंशन ले रहे हो। और टू एक्स में देखोगे तो और जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है फिफ्टीन मिनट की सीरीज को जरूर देख लेना, बहुत ज्यादा तुम लोग के लिए बेनिफिशियल होने वाली है। और आज से हम लोग अपने चैनल पे चालू करने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। इसी के साथ साथ आप में से काफी सारे लोग भिड़े हुए थे कि भैया हमको क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी करना। I know तुम्हें क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है और स्पेशली एमसीक्यू क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। तो मैंने आप लोग के लिए आठ तारीख, नौ तारीख और दस तारीख के लिए रेगुलर साढ़े सात बजे लाइव सेशन मैं खुद आके आप लोग को कवरअप करवाने वाला हूं। मतलब जिस दिन आप लोग के रिविजन सीरीज के जो जो वीडियोस डलेंगे, मान लो पहला, दूसरा, तीसरा चैप्टर डला, तो साढ़े सात बजे उसी दिन पहला, दूसरा, तीसरे चैप्टर के आप लोग के सारे के सारे one of the most important MCQs cover up मैं करवा के देने वाला हूं। ये मेरी जिम्मेदारी है। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, सभी क्लासेस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। कंपाइल वीडियो जो फिजिकल एजुकेशन का, जिसमें एक वीडियो के अंदर आप लोग का डिटेल में कवर अप हो रहा है, पांच घंटे वाला वीडियो, उसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा बुक की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। इसके अलावा जो मेरे Free Notes है उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। इसके अलावा जो मैं आप लोग के लिए जो रिवीजन सीरीज लेकर आने वाला हूं उसका Playlist के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं। और उसके अलावा आप लोगों के लिए जो मैं फ्री क्लासेस लेकर आने वाला हूं अनअकैडमी में, जहां पे हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने वाले, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करोगे तो कुछ नहीं बनने वाला, एक चीज याद रखना। तो उन सभी का आप लोग के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में गिवन है, Day one, Day two, Day three.
आठ तारीख से लेकर दस तारीख तक के कंटिन्यूसली आप लोग की क्लास रहने वाली है। ग्यारह और बारह के लिए मैं स्पेशल अलग से पूरा स्ट्रेटेजिकली प्लान करूंगा, क्योंकि उस टाइम पे मैथ्स वाले भी आ जाएंगे और आप लोग भी रहोगे, तो सभी लोग एक साथ पढ़ते हुए चलेंगे तो ज्यादा मजा आएगा। क्लियर दोस्तों? तो आप सभी लोग से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बहुत तगड़ा कंटेंट मैं इस चैनल पे अपलोड करने वाला हूं। अपने दोस्त यारों को जितना ज्यादा हो सके शेयर करने की कोशिश करें। और आप लोग से रिक्वेस्ट है जितनी भी तीनों दिन की क्लास है उन सबको एनरोल कर लो। एनरोल करते टाइम अगर Invitation Code मांगता है तो भैया का नाम ZAKI Zaki डाल देना, आप लोग की क्लासेस एनरोल हो जाएगी। और आज से ही साढ़े सात बजे से क्लास आने वाली है। और भैया वन शॉट कब आएंगे? ये वीडियो के बाद से, <laughs> ठीक है जी। तो सारे वीडियोस को आप लोग एंजॉय करें और होप सो आप लोग को ये कंटेंट में ज्यादा मजा आएगा। इसके अलावा भी एक और चीज, काफी लोग कहेंगे कि भैया हम तो सोच रहे थे कि आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस के लिए लाओगे। अरे वो भी लाऊंगा, क्यों टेंशन लेते हो भैया। हम सोच रहे थे कि आप तो आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस के लिए करवा दोगे, वो भी करवाऊंगा। जो जो तुम लोग सोच रहे हो ना उससे डबल मैं सोच रहा हूँ। टेंशन ना लो, सब चीज आने वाली है, भरोसा रखो यार। भैया हम तो मैथ्स का पेपर हम कैसे कर पाएंगे, तुम्हारे लिए भी फिक्र कर रहा हूँ। इसलिए दो दिन आखिर के जो दो दिन है स्पेशली उसको मैं अलग तरीके से प्लान करने वाला हूँ। बहुत सारी चीजें होने वाली है, भरोसा रखो इस इंसान पे, ठीक है। इसके अलावा भी बहुत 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 सारा फिजिकल एजुकेशन का कंटेंट आने वाला है। ये लास्ट के कुछ पांच छह दिन है आप लोग के पास, इसमें मेरी गारंटी के मैं आप लोग का पूरा फिजिकल एजुकेशन करवा दूंगा अच्छे से और सौ में से सौ दिलाने के लिए भरोसा रखो भैया, ठीक है। तो चलिए एंड करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सारी क्लासेस और सब चीजों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जल्दी से जाए और मतलब एनरोल वगैरह कर लो क्लासेस को। और जिनको डिटेल में देखना है पहले डिटेल में देख लो। एक और चीज याद रखना, जब रिवीजन वीडियो देखोगे तो रिवीजन वीडियो डायरेक्टली उस पर अलाइन मत रहना, पहले डिटेल वीडियो देख लेना उस चैप्टर का, फिर उसके बाद आप लोग रिवीजन वीडियो देखोगे, तुम्हारे लिए बहुत मजा आने वाला है, ये मेरी गारंटी है। तो डायरेक्टली आके मत बोलना अरे भैया रिवीजन सीरीज में तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। रिवीजन सीरीज का मतलब यही होता है ना कि डिटेल के बाद रिवाइज करो भाई। तो आप लोग को ऐसा ही करना है और कोई बहुत सारा नहीं पढ़ना है यार, भैया ने उसमें मीम मटेरियल के साथ सब कुछ पढ़ा है, तुमको बहुत मजा आएगा पढ़ने में, टेंशन ना लो। क्लियर दोस्त? तो चलिए एंड करते हैं आज के इस वीडियो को, मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में। और होप सो आप लोग के लिए ये सभी चीजें बेनिफिशियल होने वाली है और रिवीजन सीरीज आज से स्टार्ट करते हैं। तो होप सो कितने लोग एक्साइटेड है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और आजा सीरीज में कितने लोग आने वाले हैं वो भी बताएं। तो चलिए एंड करते हैं आज के इस वीडियो को, मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए गुड बाय, पढ़ाई करते रहो, सदा सेक्सी रहो मेरे स्टूडेंट्स, मेरी जान, बाय बाय।